सुप्रभात प्यारे बच्चों बच्चों, हमने पाठ तीन फ्लोरेंस नाइटिंगेल में अभी तक पढ़ा कि उनका जन्म 1820 में इटली के फ्लोरेंस नामक शहर में हुआ था और उनके माता-पिता ने इनका नाम फ्लोरेंस इटली के शहर के नाम पर ही रख दिया। तो चलिए बच्चों, आगे बढ़ते हैं। फ्लोरेंस के माता-पिता का समाज में मान सम्मान था, यानी कि मान सम्मान बहुत इज्जत थी। समाज के सभी लोग फ्लोरेंस के माता-पिता की बहुत इज्जत करते थे। परिवार में किसी का किसी भी प्रकार का अभाव नहीं था, यानी कि धनी परिवार था, सुख सुविधाओं से संपन्न था, किसी भी चीज़ का अभाव नहीं था, कमी नहीं थी। अभाव शब्द का अर्थ होता है बच्चों कमी। फिर भी बालिका फ्लोरेंस का मन मानव सेवा में, यानी कि बालिका जो फ्लोरेंस थी उसका मन करता था कि मैं मानव की सेवा करूं तथा मस्तिष्क यानी कि दिमाग अस्पतालों की दुर्दशा, दुर्दशा शब्द का अर्थ होता है बच्चों बुरी, बुरी व्यवस्था, बुरी हालत और नर्सों के प्रति होने वाले दुर्व्यवहार के कारणों को ढूँढने में लगा रहता था। <clears throat> यानी कि वो बालिका फ्लोरेंस का मन चाहता था कि वो मानव की सेवा करे और उसका दिमाग अस्पतालों की दुर्दशा, उस टाइम बच्चों अस्पतालों की जो हालत होती थी वो अच्छी नहीं होती थी, वहाँ वहाँ पर सारी सुख सुविधाएँ नहीं होती थी मरीज़ के लिए। और नर्सों के प्रति और नर्स के साथ भी बहुत बुरा व्यवहार किया जाता था, क्योंकि उस समय नर्स को बहुत अच्छी दृष्टि से नहीं देखा। क्योंकि देखो आज के टाइम में बेटा कोविड नाइन्टीन में डॉक्टर और नर्स कितना अच्छा काम कर रहे हैं, उन्होंने कितने मरीजों को ठीक करके अपने घर भी भेज दिया है। आज के समय में नर्स का पेशा बहुत अच्छी दृष्टि से देखा जाता है, परंतु पहले के समय में नहीं देखा जाता था। परंतु जो फ्लोरेंस थी वह तो नर्स बनना चाहती थी। वह परिवार की प्रतिष्ठा यानी उसकी इज्जत के दृष्टिकोण से यह उचित नहीं था, क्योंकि परिवार के जो लोग हैं वो नहीं चाहते थे कि जो फ्लोरेंस है वो नर्स बने, क्योंकि उनका मानना था कि उस समय में नर्स के पेशे को एक अच्छी दृष्टि से नहीं देखा जाता, लोग पर नर्स का सम्मान नहीं करते। इस कारण उन्हें विदेश यात्रा पर भेज दिया गया, ताकि अगर वो यहाँ रहेंगी तो फिर उनके दिमाग में यही आएगा कि उन्होंने नर्स बनना है और मानव जाति की सेवा करनी है, इसलिए उनको विदेश यात्रा पर भेज दिया गया। विदेश यात्रा के दौरान उन्हें इंग्लैंड जाने का मौका मिला, जहाँ सिडनी अल्बर्ट नामक व्यक्ति ने इनका इनका परिचय हुआ। वहाँ पर उनसे उनका परिचय हुआ, जो कुछ लोग कुछ दिनों बाद युद्ध मंत्री भी बना। इनके लिए भविष्य में बहुत सहायक सिद्ध हुआ। किनके लिए? फ्लोरेंस नाइटिंगेल के लिए वह व्यक्ति बहुत सहायक सिद्ध हुआ।
पेरिस में इन्होंने, पेरिस में इनकी भेंट एक ईसाई मठ की दो भिक्षुणियों से हुई, यानी कि जो ईसाई मठ में, जो ईसाई मठ को चलाते हैं, वो उन दो लोगों से हुई और इन्हीं भिक्षुणियों ने अलेक्जेंड्रिया के एक मठ के नाम का परिचय पत्र फ्लोरेंस को दे दिया। यानी कि उन्होंने क्या किया, मठ के नाम का एक पत्र फ्लोरेंस को भी दे दिया। यूरोप में मिस्र तक की यात्रा के दौरान अलेक्जेंड्रिया के मठ का फ्लोरेंस ने अवलोकन किया। अवलोकन शब्द का अर्थ होता है किसी भी चीज़ को बच्चे ध्यान से देखना, ऑब्जर्व करना। इसी यात्रा से लौटते हुए वे जर्मनी के कैसरवर्थ नाम स्थान पर प्रोटेस्टेंट पादरी द्वारा चलाए जा रहे नर्सों के ट्रेनिंग सेंटर को भी देखने के लिए गई। यानी कि वो देखो, उसके बाद इन्होंने क्या किया, वहाँ पर जो नर्सों के लिए ट्रेनिंग सेंटर खुला हुआ था वहाँ भी गई और कुछ दिनों बाद इसी नर्सिंग कॉलेज में उन्होंने नर्सिंग की शिक्षा प्राप्त की। पीड़ितों की सेवा करने वाले प्रत्येक स्थान के प्रति उनका विशेष लगाव था, क्योंकि बच्चों जो फ्लोरेंस थी वो चाहती थी मानव की सेवा करना, पीड़ितों की सेवा करना, मरीजों की सेवा करना, इसलिए जहाँ भी उसे ऐसा लगता था उसे उस स्थान से लगाव हो जाता था और ऐसे स्थानों पर उन्होंने स्वयं जाकर उनका निरीक्षण भी किया, उनका अवलोकन भी किया, उन्हें अच्छी तरह से देखा। सन 1850 में इस महान संवेदनशील नारी के अंदर एक वैचारिक तूफान उठा। यानी कि अठारह सौ सत्तावन में जो ये संवेदनशील शब्द का अर्थ होता है बच्चों, भावुक, इसके अंदर एक ऐसा तूफान, एक ऐसा विचार उठा जो सभी पारिवारिक सामाजिक बंधनों को तोड़कर फ्लोरेंस नाइटिंगेल जैसी महान नारी के रूप में सामने आया। क्योंकि उसे अभी तक तो लगता था कि हमारे परिवार में, हमारे समाज में इस नर्स के पेशे को अपनाया नहीं जाएगा, लेकिन 1850 में इन्होंने दृढ़ निश्चय कर लिया कि वो इस पेशे को ही अपनाएंगी और एक नर्स बनकर ही मानव की सेवा करेंगी। अगस्त उन्नीस सौ अठारह सौ तिरपन अगस्त अठारह सौ तिरपन में बीमार स्त्रियों के लिए लंदन में एक अस्पताल खोला गया। फ्लोरेंस इस अस्पताल की अध्यक्षता बनी, यानी कि सारा काम फ्लोरेंस नाइटिंगेल की देखरेख में हुआ। इनकी सेवा भावना, परिश्रम यानी मेहनत, प्रबंध कुशलता से एक अलग ही प्रशंसा का वातावरण बना।
उन्होंने प्रचलित विश्वासों का विरोध करते हुए मरीजों के कमरों की खिड़कियाँ खुली रखकर उन्हें एक सुखमय स्थिति प्रदान कर दी। देखो बच्चों, पहले आपने देखा कि अस्पतालों की जो दुर्दशा थी वह बहुत बुरी थी और उसके बाद इन्होंने क्या किया, उन्होंने अस्पतालों को भी सुविधाजनक सुविधाएँ देकर और खुली खिड़कियाँ और अनेक तरह की सुविधाएँ देकर अस्पताल का भी नक्शा बदल दिया। इसी कारण इनके अस्पताल में मरीजों की संख्या में वृद्धि होने लगी। देखो बच्चों, जिस अस्पताल में अच्छी सुख सुविधाएँ होंगी मरीजों के लिए, देखरेख अच्छी होगी, उस अस्पताल में मरीजों की संख्या में वृद्धि भी होगी। सितंबर अठारह सौ चौवन में क्रीमिया का युद्ध छिड़ गया।